हेलो साथियो नमस्कार आप सभी को सूपरभाद जिसे कि आप देख पारे हो थमनेल में कि BSTC 2020 की एंस्विर की हिंदी की एंस्विर की मैं आपको बताने जा रहा हूं और आशा करता हूं कि मैं जो आपको एंस्विर बताने जा रहा हूं वो आपने सही कियोंगे यहां पर जो मैं बात कर रहा हूँ जो question paper आया था 30 question जो 171 से लेकर 200 question आये थे बिल्कुल आसान question नहीं थे कुछ एक शब्दावलियों की बात करें तो अलग हो सकती है लेकिन बड़ा ही अच्छा और level का paper है और एक चीज मैं आपको और बता देता हूँ कि जितने भी मेरे YouTube के वीडियो है समंदित प्रसंद से समंदित जो वीडियो है उन में से कोई ना कोई question आवस्ट ग्रूप से पुछा गया है आप देख सकते हो चाहिए समंदित से समंदित है चाहिए समाज से समंदित है तो मैं ह देखे 171 यानि पहला question क्या था यहां पर मैं आपको पढ़के बता रहा हूं पहला question क्या था आप संगत विकल्प का चैन कीजिए आप संगत विकल्प हमें बताना है ठेके यहां पर जो चार ओप्शन दिये गया है उन्हों चार ओप्शनों की अगर मैं बात करूँ तो दे और तीसरे की अगर बात कुरू मैं है तो तीसरे दिया गया है 소श्ठाव और चोथे option के अगर बात हम करेंगे तो चोथा option आपको दिया गया है आनुसंगिक ठीक है आप संदी की class देखो गें तो यह 4 ही जो आपको option दिखाई दे रहे हैं वो मेरी क्लास में मिल जाएंगे देखे सबसे पहले आपको ऐसंगत छाटना है तो ऐसंगत छाटने के लिए इनको हम क्या करते हैं कलियर करते हैं तो आपको दिखाएगे अभी यहाँ पर नियास है यहाँ पर आपको यन संदी का नियम दिखाए दे रहा है नी धन आस नी धन आपती क्या दिखाई दे रहा है वीधन आपती दिखाई दे रहा है तो इसमें भी क्या हो जाएगा यहां पर देखिए सेव यहां पर वियंजन संदी का नेम आपने देखा था प्रस्थम सब्धिकेंट में अगरी चार मात्रा मिलती है ये ऊ और उसके बाद में टयवरग सोड़ी तैवरग का छटा तैवरग का कोई सब्सक्राइब करते हैं ठीक है यहां पर इन दोनों को परिवर्तन करें और उसके साथ में जो वैव किसे बना है वह आपका जो परतिया है उससे व अनुशंगिक अनुशंगिक में आपको उन्त में क्या दिखाई दे रहा है एक पर्ते दिखाई दे रहा हो ऑल को reasल है जो हमारा जो मूनि शब्द है या जो शब्द का जो पहला वर्ना उसमें परिवरतन करता है यहां पर देखें अनू संग इस परकार से अगर यह जोड़ा बनाएंगे तो इस परकार से बनेगा और भी इसको तोड़ना चाहेंगे तो इस तरीके से यह तूट जाएगा यानि यह से आया वो यहां पर वापिस वेंजन संदी के वज़े से यह हो गया और यहां पर यह वाला हो जाता है इसक चार नमबर उप्शन इसका राइट हो जाने वाला है यहाँ पर इसका चार नमबर है वो राइट हो जाने वाला है तो नेक्स्ट क्यूशन की अगर हम बात करें नेक्स्ट क्यूशन आपका क्या है तो दूसरा जो क्यूशन है वो आपको ये मिलता है कि रमाइन शब्द में कौन सा परते है रमाइन शब्द में कौन सा परते लगाया गया है तो यहां पर देखिए रमाइन जो शब्द है दूसरा जो क्यूशन है वो ये है रमाइन शब्द में परते तो यहां पर जब हम दिर्ग शंदी की बात करते हैं तो हम लगबग यही पहला उधार लेते हैं इसमें दो परकार की संदियों का नियम लगता है लेकिन यहां पर आग्ये जब मात्रा आपको दिखाई देती है तो हम इसको इस तरीके से करते हैं राम धन आयन ठीक है अब देखिए पहले रूप से यहां पर बात करेंगे तो दिर्ग शंदी हो जाती है लेकिन इस नय का जो अनय परिवर्तन हुआ उसके लिए हम कौन से नियम लगाते हैं वेंजन संदी का नियम लगाते हैं कि कहीं भी प्रतम शब्द में रह आ जाए और दियुत्य शब्द में कहीं भी नय आ जाए उस रह की वजए से वो नय है वो नय में परिवर्तन हुआ यह दो नियम लगते हैं और आपको प्रत्य कौन सा पुछा गया है तो आपके option में यहां से आयन प्रत्य है तो आपका option यह right हो जाएगा आयन प्रत्य होगा option number आपका वी से ही हो जाएगा ठीक है उसके बाद में जो तीसरा question है वो क्या है तीसरा question आपसे यह पुछा गया है निमन लिखित में से कौन सा शब्द निशंक का प्राइवाची नहीं है यह जो आपको निशंक दिया गया इसका प्राइवाची कौन सा नहीं है तो यहां पर जो चार option में मिलते हैं वो पहला option यह मिलता है आपको सुरक्षित एक और इसके बाद में आपका जो ओप्शन मिलता है निर्वय झाथ और इसके साथ जो निस्शित और उसके बाद में जो चोथा option मिलता है वो यह मिलता है निशंक। अब देखिए आपको क्या पुच्छागा इसका प्रायवाची नहीं है तो सुरक्षित है निर्ब्य है लेकिन जो निशंग है वो इसका फ्राये वाची शब्दनिया तो इसका चार नवर अप्सन और राइट है याँ पर हो जाता है उसके बाद में हम नेक्स्ट्ट क्विशिन के अगर बात करेंगे तो नेक्स्ट क्यूशिन आपका है है इसन दुक्रियों कि बाध हम करेंघे तो आपका है वन 75 व меньше है स्वरी वन 74 में क्या बेट गए तब तरुचाया में बैठ गए तब तरुचाया में आपका क्विशन यह है तरू चाया यहां पर एक हंकर नहीं किया गया है चोते क्विशन की बात कर रहा हूं बेट गे तरू चाया यहां पर यह वाला जो क्विशन आपको दिखाए दे रहा है तरू चाया यहां पर इस तरू चाया का आपको क्या पूछा गया क्विश्चन यह कि तरू चाया में शुद्ध रूप होगा यहां पर जो चार रूप यहां पर दिये गए हैं एक तो दिया गया आपको तरू चाया एक आपको दिया गया है सीधा यह जो आपका उप्शन मिलता है तरू चाया एक आपका मिलता है तरू चाया और अगला जो option आपको यहाँ पर मिलता है जो last option है वो है तरू छाया हो गया और मात्रा बड़ी लगा दी गया और एक में क्या कर दिया गया है ये वाला option है ठीक है जब हम संदी के नियमों में जाएं तो संदी के नियमों में हम जाते हैं तो आपको जो वृदी शंदी है उसमें आपको पता चलता है कि आपका ज़ो प्रथम शब्द में अगर स्वराजाए प्रथम शब्द के अंतने स्वराजाए और दूसरा शब्द का प्रारम है वो छैवर्ण से हो जाए तो हमारा जो धनका निशाने उनके बीच में चैय का आग्मन होता है तो चैय का आग्मन है तो इस तरीके से ये तरू चाया वाला आपका option है वो right हो जाएगा option number जो आपका मेंता है इस question के लिए वो एक number option है वो यहां से right हो जाएगा इसके बाद में हम नेक्स्ट जो पांस नंबर क्विशन की अगर बात करें थोड़ा सा टाइम जुरूर लगेगा इस वीडियो में लेकिन आपके एक एक क्विशन वो हल होने वाले हैं नेक्स्ट जुशन है कि परशिद उपनियास गोदान तो आप तो गोदान तो पढ़ते ही आरे पांचमा क्विशन है जो यह उपनियास आपको दिखाई दे रहा है यह किसके द्वारा रचित है तो हिंदी के महन कताकार उपनाइसकार मुंसी प्रेम चंद तो आपका प्रेम जंद वाला ओप्षन राइट हो जाएगा मुंसी प्रेम चंद इसका राइट एंसवर हो जाता है उसके बाद में यदि मन लगाकर काम करोगे तो मैं इस वाकियों लिख रहा हूं चटा क्विशन है यदि मन लगाकर काम करोगे तो क्या होगी तो सफलता प्राप्थ होगी तो सफलता प्राप्त होगी आपको इस मैंसे वाक्य का परकार पुछा गया है तो हम वाक्य के परकारों की बात करें तो ये वाला जो वाक्य है वो किस परकार का वाक्य है वाक्य मूल रूप से प्रियोग वे सरंचना के दार पर तीन परकार के वाक्य होते हैं सरल वाक्य, सियुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य तो आपका पहला स्टेटमेंट क्या है ये प्रधान वाक्य आपको दिया गया है ये कथन दिया गया है प्रधान उपवाक्य और उसे वाला क्या है प्रधान उपवाक्य है और उस प्रधान उपवाक्या पर ये वाला जो उपवाक्या वो आस्रित है यदि मन लगा कर पढ़ोगे या काम करोगे तब इस पलता प्राप्त होगी अर्थात हमारा ये जो प्रधान उपवाक्या है उस प्रधान उपवाक्या पर ये आस्रित उपवाक्या है जो भी आपका option बनता है वो आपका यहां से right हो जाएगा next question की अगर हम बात करें तो next question आपका यह है निमन लिखित में से ततपुरु समास का उधारन आपको बताना है निमन लिखित में से ततपुरु समास का कौन सा उधारन है अब सबसे पहले तत्पुरु समास का उधारण आपसे पूछा गया है तो तत्पुरु समास को जानने के लिए आपको क्या करना है जब हम इनका विग्रे करते हैं इनका जब हम विग्रे करते हैं तो क्या आती है कारक की विवक्तियां आती है क्या आती है कारक की विवक्तिया उधारन में आ रही हैettes on एक बार मैं आपको Fantasy डिये गए आसाती यथा सटी जो पहला है वह साती अ कौल कि दूसरा है यथा शक्ति कि इसाई पति प्रृति अधर्वर की अगर बात यहां से अंद्ध टो आमरत पर जबेब इनका विग्रह करते हैं तो यथा यथा क्या है एक अव्यव है यह आपका प्रति क्या है एक उप्षर्ग है उप्षर्ग अव्यव की भांतिकारिय करते हैं किसी वाक्य में आग क्या है आपका उप्षर्ग है वो भी क्या करता है अव्यव अर्थात किसी विधारणों में प् करें ये विगरहि आसा से आतित यानी आसा से परे तो ये चीज क्या है पहली जो संग्या है वह दूसरी संग्या है अलग ओती यह शेया दिखाए दे रही आ हो और से कारक की भिवक्ति आई है कारक चीन यहां पर आया है तो यह वाला जो उधारन कुन सा हो जाएगा तत्पूरु समास हो जाएगा यह आपका एक नमबर ऑप्शन यहां से राइट हो जाएगा उसके बाद में हमें सेकंड है उधारन की बात हम करें तो आपका नेक्स्ट क्यूशन यह कि सरस का विलॉम शब्द होगा ने कि सरस का विलॉम अब देखिए इसको जब हम इसे शब्द का जब हम विग्रा करेंगे सै उप्शर्ग धन रस यह शब्द आपके सामने निकल कर आया सै क्या है आपका उप्शर्ग जिसका अर्थ क्या होता है सहीत किसके सहीत रस सहीत लेकिन आपके उप्शन में क्या-क्या मिलते हैं देखिए पहला उप्सन आपको दिया गया है निरश दूसरा उप्सन आपको दिया गया है निरजल तीसरा उप्सन आपको दिया गया है निरही और चोथा उप्सन आपको दिया गया है दुरलब यह चार उप्सन आपको मिलते हैं चारों में आपको इसका विलोम बत यह पर निर धन जल निर प्लस यह है दूर प्लस लब यह दो तीन ओप्सन है वो क्या हो जाएंगे इसके रोंग हो जाएंगे गलत हो जाएंगे ओप्सन नंबर एक इसका राइट होगा next question की बात मैं आपको यहां पर करूं तो सोने में सुगंद मुहावरे का अर्थ है next question आपका क्या दिया गया है सोने में सुगंद यह जो मुहावरे दिया गया है इसका अर्थ हमें बताने है सोना क्या होता है मुल्यवान चीज होती है सबसे सुंदर होती है उसमें और सुंखन्द यानि जो चीज सुंदर है वो उस से भी और सुंदर हो तो ऐसा option आपको यहांपर क्या करना है चुनाव करना है देखेँ option आपको है सुंखन्द यूक्त आभुषन सुंदर आभुषन सुन्दर वस्तू में और गुण होना सुगंदित होना तीसरा उप्षन यहां पर आपको दिया गया तीसरा उप्षन राइट हो जाएगा सुन्दर वस्तू में और गुण होना यानि सोने में सुगंद वाली बात है यहां से राइट हो जाएगी इसके मुहावरे का जो अर्थ होता है वो यह होता है सुन्दर वस्तु में और अधिक गुण होना सोने में सुगंध होना होता है नेक्स क्यूशन की बात हम करें देखिए आपका उधारन क्या दिया कि अगनी का प्रायवाची शब्द नहीं है तो आपको पता से लिए चार उप्षन है तीन तो है वो अर्थ देंगे एक है वो अर्थ नहीं देगा इसा उप्षन में चुनाओ करने है option यापर पहला मिलता है मयूख दूसरा option आपको मिलता है पावक तीसरा option आपको मिलता है वहनी चोथा option आपको मिलता है क्रिशानू ठीक है पावक आग होता है वहनी आग होता है क्रिशानू आग होता है यानि जो तीन option आपको यह दिया जा रहा है दूसरा तीसरा चोथा आग के प्राइवाची लेकिन जो मयूख है वो आग का प्राइवाची नहीं है ये आप से पुछा गिया है तो option इसका पहला राइट हो जाए लेकिन मयूख है क्या ये जो आपकी कीरण होते है उसका प्राइवाची शब्द है कीरण यानि अन्सू मिर प्राइवाची शब्द है तो इसका पहला option राइट होगा नेक्स्ट क्यूशन की बात और करें के लिए की एक क्ट्रूशन ये और क्यों है नेक्स्ट क्यूशन की बात हम करें तो क्या है अपका कोन सा समस्थ पढ़ मद्य पढलोपतपु है का उधारण नहीं है कोन सा समस् नहीं है। अब सबस्षे पहले हमें जारना होगा मद्ध्याप्द लोपी क्या होता है। जब हम तत्पुरुस माश की बात करते हैं तो मूल रूप से तत्पुरुस के चाह प्रकारिय में पढ़ाई जाती हैं। हाई जो हमारी जो आर्ट कारक की विवक्तियां पहले से पहला औरण Team कारक दूसरा option आपका है वन मानुष टीसरा option आपका कौन सा है मधुप और चोथा option आपका कौन सा है गृतान अब देखें सब का मैं क्या करता हूँ विग्रा करता हूँ और हमारा जो ये question है उसके शाप से कौन सा सी होगा पन्चक्कि का ताथ परे क्या है पानी से चलने वाली चक्की चारो उप्षनों को एक बार मैं जो विग्रेव कर देता हूं One में रहने वाला मानुश One में रहने वाला मानुश या मनुश्य ठिक है मदूप मदूप को पीने वाला ठिक है और यहां पर गृतान गृत में पका हुआ अन पका हुआ अन अब देखे चार ओप्षन है उसका हमने क्या कर दिया है समासिक विग्रह हमने कर दिया पंचक के वो कैसे बना बीच वाला मेटर हटा दो पहला और जो अंतिमन दोनों को मिला हो पंचक के अर्थात हमने लुप्त कर दिया बीच वाला पद तो ये तो राइट है उसके बाद है वन मानुस यहां पर देखे में रहने वाला इसको अटा दो और इसको और इसको जोड़ दो यानि ये भी क्या है राइट है लुप्त पद हो रहा है उसके बाद में गृत में पका हुआ यह अटादो और गृत और अन को जोड़तो गृतान बन जाए यह भी है लेकिन जो बीच वाला है तिन नंबर है मदू को पीने वाला या पीने वाली ठीक है हम इसको क्या कहेंगे जो भोरा होता है हमारा वो होता है मदू को पीने वाला या फिर हम उसके लिए मदू मख्यी श नहीं है यह आपको यहां से ध्यां रखना है next question की बात हम करेंगे next आपका question है कि किस विकल्प में यह प्रत्य का प्रियोग नहीं हुआ है यह जो प्रत्य है इसका प्रियोग नहीं हुआ है तो तीन option है जिसमें प्रियोग हुए है और एक ऐसा option है जिसमें प्रियोग नहीं हुआ उसकी बात यहां पर हम करेंगे तो पहला option आपको यहां पर क्या मिलता है पहला option है आपको यहां पर दिया गया है पाणिनी ये अभी हम इनका विग्रह करेंगे हम ये पर तेलग करेंगे अगला है विचारन ये नेक्स्ट आपका है तीन नमबर मानविये चोथा आपका जो option दिया गया है वो कौन सा दिया गया है भवदिये दिया गया है जिसका आर्थ होता है आपका या आपकी भवदिया अब देखिए इन में हम क्या करेंगे ये परते निकालेंगे मैंने आपको परते के संदरब में पहले भी बताया था जब हम परते की मातरा निकालते हैं जो अंति मातरा होती है वो हूब हूब निकल जाती है देखिए जो आपका पाणी नी शब्द है इसका जब हम विग्रा करेंगे तो पाणी नी के साथ में हमें क्या करना है ये जोड़ना है अब देखिए ये जो शब्द आपको दिया गया है विचार आपका मूल शब्द होता है विचार आपका यहां तक मूल शब्द है तो और इस रहा किब जैसे इसमें अनया हो गया इसके बाद में मानवी है मानव आपका मूल शब्द बस जाता है और इसके साथ में आपको यह प्रत्य जोड़ना है भहुदिया में आपका भवत भवत और इसके साथ में आपका क्या जोड़ जाता है यह प्रत्य बहुदिया बन जात नेक्स्ट क्यूशन की बात हम करेंगे नेक्स्ट क्यूशन की बात हम करें तो आप देखोगे नेक्स्ट क्यूशन में क्या है निमन लिखी एक अकेला दो ग्यार है बड़ा है अच्छा आपका एक क्यूशन है एक अकेला दो ग्यारा है ठीक है आपको पढ़ते ही समझ में आया होगा कि ऐसा आर्थ देने वाला कौन सा है एक अकेला दो ग्यारा ठीक है यानि आपकी जो अपसन है वो मैं आपको बता देता हूँ एक प्रकृतिका नहीं होना ये गलत है उसके बाद में संग्ठन में शक्ति होना जगडा दोनों और से होता है चालक को चालक से काम पड़ता है तो अब देखिए एक अकेला था कोई वेक्ति था वो एक अकेला लेकिन वो जब 2 हो जाते हैं तो ग्यारा जितनी हो जाते है अर्थात हम इस वाकिए अर्थ क्या ले रहे हैं कोई भी संग्थन जब बन जाता है तो उस संग्थन में क्या होती है शक्ति होती है ऐसा option आपका है बी नमबर तो एक अकेला दो ग्यारा संग्थन में शक्ति होना इसका अर्थ यहां से हो जाएगा वह अत्यार जो हाथ में थाम कर चलाया जाता है वह अत्यार जो हाथ में थाम कर चलाया जाता है ठीक है ऐसा option आपको देखना है ऐसा अत्यार जो एक तो हाथ में थाम कर चलाया जाता है एक हाथ से छोड़ कर चलाया जाता है हो चोट वाल और जोत्था ऊपस्जन है यह उबहु कर चाफ हैं चार उपस्जन आपको यह पर दियें इस दिद्धे और चोथा उस्जन के नाम नहीं इए अब देखिए 我र्मार हो अब थियारों के जो प्रकार है वह पूचा गया एंगिन आपकर ते जाला जाने वाला हत्यार हाथ में थाम कर अस्तर होता है वो हाथ से छोड़ कर चलाए जाता जैसे भाला होता है थीक है उसके बाद मैं सस्तर के बात करूं हाथ में थाम कर जैसे तलوار और आप से ये क्यूशन पुछा गया है तो दो नम्र ऑप्सन है वो इसके लिए बिल्कुल उसका हमें क्या पुछा गया है अनंग शब्द का अर्थ है अनंग शब्द का अर्थ हमें बताना है next question है आपका अनंग शब्द तो अनंग का जो अर्थ होता है वो बिना सरीर का होता है इसा option आपको देख लेने हैं अनंग जो अर्थ होता है वो क्या होता है बिना सरीर का बि होगा next question कि अगर हम बात करें तो next question आपका क्या है वो देखिए एक शफद के संदरम में यह संगत चांटने चार option आपको यहां पर दिए गए हैं चार उप्शन दिए गए जिसमें से तीन क्या है सही है और एक है वो औप्षन आपका गलत है उसी गलत औप्षन को हमें चांटना है तो उसकी बात हम करेंगे और उसका सही क्या होगा उसकी भी बात मैं आपको बताऊँ पहला औप्षन आपको दिया गया है कि जिस जिसे क्रिय किया गया हो जिसे क्रिय किया गया उसके लिए क्रीत सब्द का प्रयोग यहां पर हुआ है बिल्कुल राइट है और जिसका हाथ बहुत तेज चलता हो शिपरहस्त इसका भी राइट है सुन्दर और लंबे वालों वाले इस्तरी विकेसी नहीं दिया गया है और ल इसे वाला जो 3 नमबर ओप्सन है वो शंगत है क्या सो क्विशन क्या था कि सुन्दर और लंभे वालों वाली स्ट्रीय यहां पर ओप्सन में क्या दिया ग Şeyh के अगया है एसका विलोम संग्या सरवना विशेशन क्रिया अव्यव और अनवसक शब्द पद कर्म पद की एनविती वाक्या की इनविती सब चीजों का हमें ध्यार रखना पड़ता है कारक का प्रयूक सही किसे किया गया है या नहीं उन सब का प्रयोग करना होता है पहला वाक्य देखिए किसी और लिखेंगे प्रामर्श लिए में यह किसी और लिख रहा हूं कि और अन्य से प्रामर्ष लिजी देखिए आगे जाने के आउशकता नहीं है पहला जो वाक्या उसके ओपर हमें ध्यान देना होगा किसी और और अन्य यानि यह जो दो सब्द आपको दिया जा रहे हैं एक तो और है और एक अन्य है दोनों ही एक ही अर्थ देने वाले शब्द है अर्थात यहां पर अनावसक शब्द का प्रियोग किया गया अनावसक शब्द का प्रियोग किया गया हमें एक सब्द का प्रियोग करना है चाहे हम और का करें चाहे हम अन्य का करें किसी और से प्रामर्ष लिजिए किसी अन्य से प्रामर्ष लिजिए दोनों में एक शब्द का प्र थोड़ा सा ध्यान देना इस वाले उधारण पर आपको क्योंकि आगे इस आने वाले एक उधारण उसके बाद में हम सब को मानविये दुरल बताई है मैं निर्मतर कारिय करने के लिए बहस्तु हूं ये तिन्नों ही सही है ये वाला गलत है नेक्स्ट की बात हम करें तो क्या है नेक्स्ट नेक्स्ट वाक्या की बात हम करें बाकजाल का संदी विचेद क्या होगा इसका हमें संदी विचेद जानना है तो यहां पर आपको यह जो दो बीच में शब्द दिखाए जा रहे हैं जहां से शब्द तूटेंगे वहां पर द तोनमों तीन नमबर है। इसका मतलब यहांँ पर क्या है वेंजनसंधी का अंकวिधान का नियम लगेगा। अंकวिधान कीकलास भी आप इसको पें वाली संधी वाली कलास में जाकर देख सकते हो प्लेय师 में जाकर संधीकी कलास है। अब इसका जब मैं विशेद करूँगा तो क्या हो जाएगा वाक धन जाल यह वाला option यहांपर मिल जाएगी यह तीन नमबर है इसको हम तीन नमबर करेंगे तो क्या हो जाएगी यह तीन नमबर हो जाएगा और क्या बन जाएगा वाक जाल ये option पहला पहला सही है लेकिन एक option ये भी आपको दिया गया वाक धन जाल तो यहाँ पर जो है वो यहाँ से गलत हो जाता है यहाँ पर हलंत वाला ही सही होगा तो इस option का आपका चुनाव नहीं करना है तो मेरे आपका पहला उप्षन यहां से बिल्कुल राइट होगा विद्याधन में कौन सा समास है विद्याधन ठीक है आप समास के क्लास में भी मैंने बताया है विद्याधन में कौन सा समास है विद्याधन में कौन सा समास है कृष्ण में आपको दिया गया है करम धारिये तत्पुरूष अवीभाव और द्वंधुकरमधार एक क्या होता है जिसमें पहला अपत विशय्षन होता है दूसरा अपत विशय्ष होता है और उसमें रुपी के समान सम् सा अदीशब्दों का प्रियोग किया जाता है तत्प विद्या धन है उसका मैं क्या कर रहा हूं विच्छेद कर रहा हूं विद्या रूपी धन विद्या रूपी धन तो मैंने आपको यह भी बताया था रूपी शब्द का जब परयोग किया जाता है तो समास कौन सा होता है करम धारिय समास होता है धन विद्या धन रूपी ठेक ह इसमें पहला यह option आपका right हो जाएगा next है कवी का स्ते लिंग शब्द ठीक है यह जो उधारन है वो हर प्रिक्षया में पूछा ही जाता है कवी का जो स्ते लिंग शब्द है वो कौन सा होता है तो मैं आपको बता दूँ कवी का स्ते लिंग शब्द है three होता है कवे 3 आपका कभी का consistent है न्य कि आपका कभी crime-1 तो यह वाला option है वह घलत है यह वाला option है वह राइट है एसा option आपको कहां पर मिलता ए तीन number C में आपको मिलता है कभी का jus ktoś three ring है वो कभी 31 ही होता है next question next question की बात हम करें कि वाक्यांस के लिए एक सब्द के शंधर में संगत को चुनिए वाक्यांस के लिए एक सब्द के लिए जो संगत कथन है जो सही कथन है उसका हमें चुनाओ करने देखी अब मैं आपके एक एक उप्शन पर जिसकी इपशा की गई हो पहला उप्शन क्या है जिसक ब्ल मातलब गवना शैति के बल चलता है वह होता है खामंप होता है यहांने यहां पर फिसन यहांपर क्या दिया गया है अप्शन आपको दिया गया है उठ्षिप्ट इस हो जाएगा कराएं की बात हम करें तिसरा option क्या है जिसकी दोनों पक्सों में निश्टा हो जिसकी दोनों पक्सों में दोनों मतलब उब्य निश्टा मतलब निश्ट उब्य निश्ट यानि जिसकी दोनों पक्सों में निश्टा हो उसे उब्य निश्ट कहते हैं तिसरा option यहाँ पर हमें right मिल जाता है उसक कुल में उत्पन हुआ उसे हम कुलीन कहते हैं कुलीन शब्द काना चाहिए था लेकिन यहां पर क्रितार्थ दिया गया है क्रितार्थ यहां पर क्या होता है गलत होता है जो अच्छे घर में जनम लेता है वंस में जनम लेता है उसे हम कुलीन कहते हैं तो ऑप्सन नमबर तीन उब्वेनिस्ट वाला राइट हो जाएगा देखिए नेक्स्ट देखिए नेमलिकित शब्दों की वर्तनी शुद्ध है अभी मैं थोड़ी दिर पहले आप दो एक शब्द बता के गया था जिसका वाक्य दूसरा क्या था दूसरा वाक्य ये था किर्पया अपना वक्तव या परदान कर अनुग्रहित करें तो वो अनुग्रहित शब्द का आप में ध्यान रखना था वो ही आपसे पूछा गया है सुद्ध शब्द आपसे पूछा गया है जिसकी वर्तनी क्या हो शुद्ध हो जिसकी वर्तनी शुद्ध हो अनू ग्रहित और जो चोथा option दिया गया है जिसको मैंने पहले लिखा था अनू ग्रहित ये option देखी ये option बिलकुल इसका right होगा तीनों शब्दों की जो वर्तनी है वो क्या है एशुद है ये गलत है और अनू ग्रहित शब्द की वर्तनी वो बिलकुल right है देखे इसमें बन जाएगा ग्रहित बन जाएगा और अनूप सरीस के साथ में जोड़ दें यह शब्द हम और प्रकड़ती इस तरीके से हो जाती है नेक्स्ट क्यूशन को देखते हैं निमन लिखित में से संदी के समंद में सही विकलब का चैन करिए चारों जो उधारने मैं यहां पर दूसरे उप्षन की बात हम करें तो दूसरा उप्षर है प्रोजवल प्रोधन उजवल जवल लिखा गया है यहां पर इसका लिखा गया है प्रिशकार और यहां पर क्या लिखा गया है प्रोजवल लिखा गया है तीसरा उप्षन यहां पर क्या लिखा गया है क्रीपा धन आचारिये और यहां पर जो इसका उत्तर लिखा मिलता है वो क्रीप आचारिये मिलता है ठीक है उसके बाद में जो चोथा उप्षन आपको दिया गया है नी धन स्थूर और इसका मिलता है आपका निश्ठूर तो चारों आपस्णों के उपर हमें ध्यान देना है कौन सा कर्षा मिलती है तो यह वाला जोड़ा है वो गलत है में वुद्यार में गलत किया किसका क्या हो जाएगा राइट Ho गा Michigan एक यजो है आपका pencil संदिका नियम लगता है प्रत्म श्ब्द की अंटर में चार मात्रह उसके बाद में यह ताइवर गाई तो वह में प्रिवर्तन हो जाता है जिसका निश्ठूर हो जाता है इस है को हम इसमें बदल दिया इस थैक को हम ने इसमें बदल दिया आप वेंजन संदी के वीडियो को पर जाके देखोगे तो यह उधरना आपको वहाँ पर मिल जाएगा वाकाईदा उसे क्लास के दोरन तो आपका उप्शन नंबर यहाँ पर राइट कौन सा होगा सही आपसे पुछा गया है तो चार नंबर उप्शन आपका निश्टुर वाला उप्शन आपका राइट हो जाएगा नेक्स्ट क्लास है next question है आपका किस विकल्फ में इत प्रत्य का प्रयोग तदित रूप में हुआ है तदित प्रत्य आपसे पूछागे तो मैं यहां पर लिख रहा हूं तदित प्रत्य अब देखे जब प्रते के हम बात करते हैं तो मूल रूप से जो प्रते होते हैं आपके दो प्रकार की होते हैं एक तो होता है कृत प्रते हैं एक होता है तदित प्रते हैं कौन-कौन से होते हैं कृत प्रते हैं शंवुम ना के सथ यह ग्रृप्राइजुआ से तीसरा विशेशन ही और चोथह आपकी होती है क्या थीख है यह चार विकरी सब दोते हैं उनके साथ में क्या जुड़ते हैं प्रत्थ जुड़ता है तो उस प्रत्य को तदित कहा जाता है किसी भी धातू के साथ किरिया के साथ में कोई भी प्रत्य जुड़ता है तो उसे क्या कहा जाता है करित प्रत्य कहा जाता है अब आप से क्या पुछा गया है क्विशन में तदित प्रत्य अर्थात वो संग्या सर्वना व अलग करने वाला हूं और उसके बाद में आपका प्रत्य है लिखित और उसके बाद में आपका है याचित ठीक है उसके बाद में जो आपका चोथा ओप्सन है वो है क्या दुखित चारों ओप्सनों को हम क्या करेंगे अलग लग तरीके से इनका विग्रह हम करने वाले मापि संग्या के साथ में इक जोड़ा अब ये तो संग्या ये धातू है अब ध्यातू है तो आप इसके कईट एक बंड़ा शोड़ा तो इसका दुखना थोड़ी बनेगा इसका रिखशा बनेगा तो अपने आप इसके साथ एक जोड़ा दुखित बन गया आप से क्या पुछा गया है यह पुछा गया है तो आपका चार नंबर उप्षन है इस क्विशन के लिए राइट होगा समझ में आ रहा है तो मुझे कुमेंट करके जुरूर बताओगे प्लीज जिनके समझ में आ रहा है और जिनके कुछ एक शब्दों को छोड़ दिया जाए तो बाकी जो पेपर था बड़ाई अच्छा शांदार अच्छा पेपर आया था आपके लिए नेक्स क्यूस्टिन की अगर मैं बात करूँ अवधूत का आर्थ क्या होता है अवधूत थोड़ा साफ साहित्य का नोलेज रखते ह तो मैं आपको अगेजी के बारे में बताता हूं अगेजी की जो ऐसाद्य वीना है हिंदी वाले बच्चे इस बात को ज्यादा समझेगे उनके कविता है ऐसाद्य वीना कविता में आपका जो अगेजी है उनके लिए अवधूत शब्द का प्रियों कि अवधूत वहां पर वो क्या होते हैं मस्ट से होते हैं और कविताएं करते हैं बजन करते हैं ठीक है इस तरीके से मस्ट और जो फकड सवाव का विप्ति होता है उसको क्या का जाता है वदूत कहा जाता है यह वदूत असाद देविना में अगया जी को कहा गया था हिंदी साहिते के बच्चे इस तो भले बांती से जानते होंगे जिन्होंने ऐसा देविना सतितानंद हिरानंद वात्साइन अगय जी की जो कविता उन्होंने पड़ी है तो आपको दिखाई दे रहा है दूसरा आपका क्या दिखाई दे रहा है दूसरा आपका यह है निर्वा है निर्धन वा है यह भी बना है उसके बाद में तीसरे की बात करूँगा तो नीरत अब देखिए नीरत नीधन रत जो रत नहीं है तो यह नहीं बना है चोथा उप्सन क्या है नी निर्मूल निर्धन मूल यानि यह जो तीन है यह जो तीन है इसमें बना है और यह चोथा यह नहीं बना तो यह आपका उप्षन क्या हो जाएगा इसके लिए राइट हो जाएगा जिसमें निरुपसर्ग नहीं बना है इसमें निरुपसर्ग लगा गया है ठीक है नेक्स्ट क्यूशन आपका क्या पुछा गया है नेक्स एशुद्ध शब्द का चैन कीजिए बापिस हम शब्द शुद्ध की और जाएं तो एशुद्ध शब्द है उसका प्रियोग हमें देखना है ठीक है चार आप्स मैं आपका लिख रहा हूं आपका है पीडित दूसरा कौन सा है डूसरा कौन सा यव का जड्मति का जर्मति होई शुद्ध योग रूड योग्यूड आप शब्दों के परकार में यवा धोर्गोड शब्द को पढडते हो और छोथाका उप्शना आपको दिया गया है निरोगी ठीक है आपका क्या क a wash Shabbdae Penit Shuddae जडमति शुद शुद रहरू जबत निरोगी शब्द को बारी बारी से ुच बनाओने से अब देखिए नीविशर्ग रोग इसको बनाएंगे तो यह रह में बदलेगा लेकिन रह के ons रह नहीं बेड़ता तो निरोग हो जाता है उसमें यह पर ते लड़ा दो निरोगी तो यह शब्द आपका क्या है एशुद है यह शब्द आपका यहां पर प्रिक्षा में एशुद आप से पुछा गया है उप्सन नंबर चार यहां से बिल्कुल राइट होगा नेक्स्ट क साहे समास के लिए ऐसंगत आपको बतारा है दोनुप प्रधानों तीन परकार के होते हैं समाहार गया यह श्यथे उप्सन में क्या है गंगा यह मोना 1.6 बिल्कुल राइट है गंगा और यह मोना तो क्टिशन और अर्जुन आता है लेकिन यहां पर वेकल्प का है और है और का मतलब इत्रहतर दोनों को अलग लग कर रहा है तो यह क्या होता है इत्रहतर होता है लेकिन उप्सन में आपको क्या दिया गया है वेकल पिक दिया गया तो यह यह आपर गलत दिया गया था, उप्स नमबर इसका दौ राइट होगा, लेकिन आगे क्या है, एकहतर, दुवंदव, इतरे दुवंदव, एक और सथ, क्या होता है, एकहतर होता है, और सब्द आ गया बीच में, बाल बच्चा, यह समान बाल बच सकती हैं नहीं क्लास लगाई यह हिंदी व्याक्रण की जिसके संधी है समास अपिशर्ग प्रत्य या और भी आपके जो धारन आई हैं मेरी क्लास में आप जाके देखोगे तो आपको वेशक फिर तो मिलने वाले नेक्स्ट क्या है अंदे की लकडी मुहावरेकार्थ अंदे की लकडी देखी अंदे की लकडी आप पढ़ते ही इसका उत्र समझ गये होंगे को अंदा व्यत्य उसकी लकडी होती है वो सारा होती है मतलब जो लकडी होती है वो क्या होती है अंदे आदमी का एक मात्र सारा होत next question next question क्या है देखिए last question मैं आपको पढ़ रहा हूँ 200 number question निमल में से कौन सा सब्द परियुप सर्ग से बना है परियुप सर्ग अभी मैं आपको बता रहा था परिधन कार परिधन कार में परियुप सर्ग था लेकिन आपर विशर्ग लगा दी तो ये उधारन गलत हो गया था विशर्ग का उधारन नहीं है ये वेंजन संदी का उधारन था परियुप सर्ग से जो शब्द बना है वो परिधन धीशे बना है ये पहले उधारन उसके बाद में दूसरा है वो है प्राकास्टा जिसमें प्रा लगाया गया प्रा उप्षर्ग के साथ में प्राकास्टा लगाया गया ठेक है यह नहीं है प्रिप्षर्ग उसके बाद में जो अगला उधारना है प्रे दक्षिना और अगला है प्रे उप्षर्ग के साथ दक्षिना यहां पर लगाया ग से व्यक्या सहीत में ने आपको हल करवाने की कोशिस की है फिर भी आपको अगर लगता है कोई भी डाउट तो मुझे कमेंट करोगे और आप कोगे कि सरह हमें इस क्यूशन में डाउट लगता है बाकि डाउट वाली कोई बात ही नहीं है आपकी NCRT दबारा BACR मादे मिक्सिक बाड की जो रचना प्रबोदाती है नो से बारा उस किताब को आप पढ़ लेना आपके BSTC के लिए बड़ी काम की किताब थी वो उन में से क्यूशन पूछे गए हैं सीदे के सीदे ही आप बहां से पढ़ लेना जुरूर आप बताओगे ये वीडियो देखने के बाद में आपके कितने जो क्यूशन है वो सही हुए हैं और कितने के आपने जवाब गलत दिये मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर जुरूर बताओगे आज के लिए इतना है शुक्रिया धन्याओगे